इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Dr Willmar Schwabe Germany Dulcamara एक बहुमुखी स्वास्थ्य टॉनिक है जिसका उपयोग विभिन्न प्रकार की बीमारियों के इलाज के लिए किया जा सकता है। इसके प्रमुख उपयोगों में पीलिया, निमोनिया, सोराइसिस, एक्जिमा, ऐंठन, अस्थमा और मासिक धर्म संबंधी अनियमितताओं का उपचार शामिल है। इसका उपयोग रूमेटॉइड गठिया और गाउट के इलाज के लिए भी किया जा सकता है। इस थेरेपी का उपयोग मूत्राशय की सूजन और असुविधाजनक पेशाब के इलाज के लिए भी किया जा सकता है। इसका उपयोग महिलाओं में दर्दनाक मासिक धर्म और स्तन दर्द के इलाज के लिए भी किया जा सकता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, अस्थमा से राहत दिलाने में मदद करता है और सांस लेने में सुधार करता है। दो, ये ठंडे मौसम के कारण होने वाली स्वास्थ्य समस्याओं के इलाज में मदद करता है। तीन, पूरे शरीर में दाद, पित्ती और खुजली वाली फुंसियों जैसे त्वचा विकारों के इलाज में मदद करता है। चार, इसका उपयोग घरघराहट वाली खांसी और सिस्टिटिस से पीड़ित रोगियों द्वारा किया जाता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें और हमारे चैनल को सपोर्ट करने के लिए नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को दबाकर नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।